hlo dosto, मेरा नाम है श्याम और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल cooking gyan। तो स्वागत है दोस्तों। तो आज हम बनाने वाले हैं एकदम परफेक्ट recipe momos, जो कि इंस्टेंट आप अपने घर पर तैयार कर सकते हो एकदम बाज़ार जैसी, Market jesi momos banane के लिए। ये वीडियो पूरा देखें एंड तक और बने रहे, जुड़े रहे हमारे साथ। ऐसी momos घर पर बनाने के लिए देखें कितनी एकदम सॉफ्ट एंड परफेक्ट बनी हुई है। fry momos और steamed momos दोनों के लिए आपको बताऊंगा, तो बने रहिए दोस्तों, देखते रहिए पूरा चैनल। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम fry momos का डो लगा लेंगे। तो मैंने लिया है इसके लिए 500 ग्राम maida और इसमें हम अब समथिंग 60 से 70 ग्राम इसमें रिफाइंड ऐड करेंगे। आप चाहे तो चाहे तो इसमें घी को मेल्ट करके भी डाल सकते हो, लेकिन घी से थोड़ा maida जो है वो आपका डो वो टाइट हो जाएगा, तो आप अपने हिसाब से थोड़ा pani इसमें कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हो, जिससे आप अच्छे से momos बना पाएँ। तो मैंने अभी इसमें rifind यूज़ किया है, ये देखिए 60 से 70 ग्राम लगभग मैंने एम एल इसमें rifind यूज़ किया है। उसके बाद मैंने इतना ही इसमें pani ऐड किया है। अगर आपको लगे कि हमारा डो जो है वो हल्का टाइट है, उसके बाद हम दोबारा इसमें pani ऐड कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग में आप जब pani इसमें ऐड करें तो वो 60 से 70 की जगह आप 50 एम एल यूज़ करें। उसके बाद दोबारा आप इसमें pani ऐड करके इसे अच्छे से मिला सकते हैं। ये देखिए अब हम इसे अपने डो को तैयार करेंगे अच्छे से। देखिए इस तरीके से आपको तैयार करना है। देखिए एकदम परफेक्ट सो सॉफ्ट डो आपको लगाना है और इसको हम एक पॉलीथीन की मदद से इसको अच्छे से बना करके पॉलीथीन में आप हम इसको रख देंगे, ताकि जो इसका जो टाइटनेस है वो अच्छे से ढल जाए और एकदम सॉफ्ट डो हो जाए हमारा momos banane के लिए रेडी। ये देखिए पॉलीथीन में हमने इसको रख दिया है अच्छे से। चलिए अब हम अपना steamed momos का डो लगा लेंगे। उसके लिए भी हमने 500 ग्राम maida लिया है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। मैं भी ये 100 momos के लिए डो बना रहा हूँ दोनों। 50 momos हमारे steamed momos के बन जाएंगे और 50 ही बन जाएंगे फ्राई वाले। तो अगर आप जो घर में बनाना चाहते हो उसके हिसाब से आप अपनी क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हो। देखिए हमने इसमें लगभग 200 सौ एमएल पानी यूज़ किया है। स्टार्टिंग में आप सारा पानी यूज़ ना करें, थोड़ा थोड़ा कर पानी ऐड करें। पहले आप, आप इसमें डेढ़ सौ एम एल या एक सौ सत्तर एम एल इसमें पानी ऐड कर दीजिए। उसके बाद अगर आपको ज़रूरत हो, लगे कि अब हमें इसमें पानी ऐड करना है तो आप इसमें दोबारा पानी ऐड कर सकते हो। ये देखिए हमारा ये डो भी बनकर तैयार हो चुका है। तो हम इसे भी एक पॉलीथीन में अच्छे से रख देंगे। ये अब हम अपनी जो momos के अंदर भरने वाली जो फिलिंग होती है, अब वो हम तैयार कर लेंगे। उसके लिए मैंने लिया है दो किलो पत्ता गोभी, जो एकदम फ्रेश है। इसको अच्छे से काट लेंगे और फ्रेश हम इसको कद्दूकस कर लेना है अच्छे से। ये देख लिए, अच्छे से साफ़ कर लिया है। जो इसके पीछे के जो डंठल होते हैं उसे निकाल कर हम अपनी गोभी को कद्दूकस कर लेंगे। उसके बाद हमें लेनी है गाजर, जो कि मैंने समथिंग ढाई सौ ग्राम ली है और अच्छे से इनको बारीक चॉप कर लिया है। देखिए इस तरीके से आपको चॉप कर लेनी है। और अगर चाहे आप इसमें और भी वेजिटेबल डाल सकते हो, शिमला मिर्च वगैरह या फिर बीन्स वगैरह इसमें आप ऐड कर सकते हो। मैंने अभी इसमें पत्ता गोभी और गाजर ही ऐड की है। बाकी इसमें मसाले यूज़ करिए किया है, वो आपको मैं आगे बता दूँगा। अभी मैंने गाजर बारीक चॉप कर ली है। ये देखिए इस तरीके से आपको बारीक चॉप कर लेनी है। ये देखिए कितने से कितने अच्छे से सावधानी से आप इसे कट करना। ये देखिए चाहे तो आप इसे कद्दूकस भी कर सकते हो। और ध्यान है आप गोभी को कद्दूकस करने के बाद उस उसका पानी जो हो, होता है वो अच्छे से निकाल लीजिएगा, ताकि जो पानी एक्स्ट्रा फीलिंग में होता है वो आपकी momos बनाने में दिक्कत ना करे। ये देखिए अब हमने सारा मिक्स कर लिया है। मैंने लगभग डेढ़ सौ ग्राम इसमें सोयाबीन का जो चूरा होता है न्यूट्रेला, वो मैंने इसमें ऐड किया था भिगो के निचोड़ निचोड़ने के बाद वो इसमें ऐड कर दिया। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है एक table spoon table spoon garlic paste और एक टेबल स्पून मैंने इसमें जिंजर पेस्ट डाला है। ये देखिए साथ में मैंने इसमें ऐड किया है मीट मसाला और किचन किंग दोनों मिक्स करके एक टेबल स्पून वो ऐड किया है इसमें मैंने। और एक टेबल स्पून समथिंग मैंने इसमें अजीनोमोटो डाला है मीट मसाले के साथ। देखिए ध्यान से देखना दोस्तों, ऐसे ही आपको यूज़ करना है। अगर आपको क्वांटिटी कम या ज़्यादा करनी है तो उसके हिसाब से आप देख लेना।
उसके हिसाब से आप क्वांटिटी मसालों की कम कर सकते हो। अगर ज़्यादा बनाना चाहते हो तो ज़्यादा ही ऐड कर सकते हो, वो आप अपने हिसाब से कर लेना। और एक टेबल स्पून मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है। अगर आप लाल मिर्च पाउडर यूज़ नहीं करना चाहते तो आप इसमें चिल्ली पेस्ट भी यूज़ कर सकते हो, ग्रीन चिल्ली पेस्ट वो भी इसमें आप ऐड कर सकते हो। ये देखिए, अब मैंने इसमें नमक आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। मैंने फ़िलहाल इसमें एक टेबल स्पून यूज़ किया है, जो टाटा का नमक होता है वो मैंने इसमें यूज़ किया है। ये देखिए, अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने सॉस वगैरह। इस साथ में मैंने इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड की है, साथ में थोड़ा सा हरा धनिया आपके पास हो कटा हुआ तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो, नहीं तो ये एकदम ऑप्शनल है। मैंने इसमें यूज़ किया है ग्रीन चिल्ली सॉस और विनीगर। विनीगर मैंने यूज़ किया है इसमें तीन टेबल स्पून। देखिए, ये चिल्ली सॉस मैंने दो टेबल स्पून चिल्ली सॉस डाला है और इसमें अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। ये देखिए, हमारा एकदम फीलिंग हमारी जो है momos की वो एकदम रेडी है। अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमें इस मिक्सर को भूनना है, फ्राई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये एकदम हमारा रेडी है। अगर आप चाहो तो इसको अच्छे से पकाना है, फ्राई करना, तो इसमें हम जो मसाले होते हैं वो सारे एक जगह अपने जब फ्राई करोगे तो वहाँ पे इसमें ऐड कर देना। उसके बाद जो सब्ज़ी अपनी वेजिटेबल है वो सब की सब ऐड कर देना। लेकिन ये मैंने एक सिंपल तरीका आपको बता दिया है, ये एकदम रेडी है और एकदम खाने में एकदम स्वादिष्ट है। आप ऐसे घर पर momos बना सकते हो एकदम सिंपल तरीके से। ये देखिए, अब हमारी फीलिंग है जो वो अच्छे से एकदम रेडी हो चुकी है। ये देखिए, परफेक्ट एकदम कलर भी एकदम अच्छा आया हुआ है और एकदम सूखी सूखी बनी हुई है। थोड़ा सा भी इसमें पानी नहीं है, देखिए थोड़ा सा भी इसमें पानी नहीं है, एकदम अच्छे से तैयार हो चुका है ये। अब अपनी अपनी जो momos है वो आपको मैं फ्राई वाले momos बनाकर दिखाऊंगा। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको momos बनाने बताऊंगा कि कैसे momos हम अपनी तैयार करते हैं। देखिए, अब हमारा जो डो है एकदम, देखिए मैंने पंद्रह से बीस मिनट रखा हुआ है था, उसके बाद एकदम ये अच्छे से तैयार हो चुका है, एकदम सॉफ्ट। ये देखिए, हमें इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेनी है। आप ध्यान से देखना, आप जो लोइयाँ बनाएंगे उसका वेट भी कर सकते हो एक जैसा, लेकिन मुझे तो परफेक्ट बनाने का तरीका पता है, इसलिए मुझे तोलना या नापने की ज़रूरत नहीं है, एकदम परफेक्ट बनेगी। देखिए, अच्छे से ऐसे बेल लेना है आपको।
एक एक जो लोई है वो अच्छे से बेल कर उसके बाद आपको उसकी momos इसमें फिलिंग भर कर अच्छे से तैयार कर लेनी है। ये देखिए, अब हम इसमें जो हमने फिलिंग बनाया था वो उसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। और इसके बाद हम momos देखिए कैसे किस तरीके से बनाएंगे। अगर आपको इस तरीके से बनानी नहीं आती तो आपको जो ये गुजिया बनाने वाली एक छोटी सी मशीन आती है उससे आप इसे बना सकते हो आसानी से, या आप नॉर्मली गोल भी बना सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं है। जिस तरीके से आप बनाना चाहो उसे बना सकते हो। देखिए कि एकदम कितनी परफेक्ट बनी हुई है। अगर आपसे इस तरीके से नहीं बनती तो आप नॉर्मली गोल बना सकते हो, जैसे आपसे बने आप ऐसे बना सकते हो घर पे। ये जिस मशीन से आप गुजिया बनाते हो, गुजिया बनाने की मशीन होती है जो, उससे भी आप आसानी से बना सकते हो, कोई इशू नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ऐसे बनाकर हमने सारी रेडी कर ली थी। ये हमारा जो मैंने स्टीम तैयार किया था ये हमारी बनकर एकदम रेडी हो चुकी है स्टीम। ये वाली जो momos है ये फ्राई वाली momos है, और जो मैंने स्टीम में आपको दिखाई वो स्टीम वाली momos है। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूलें।